Hello students, welcome to this amazing platform of Physics Wallah. This is Nancy Della. NCERT solution series में आप सबका मैं स्वागत करती हूँ और आज जो हम चैप्टर करेंगे वो है biotechnology प्रिंसिपल एंड प्रोसेस। इस चैप्टर के जितनी भी क्वेश्चंस हैं एनसीईआरटी एक्सरसाइज के वो आज हम सॉल्व करेंगे और हम कुछ करेंगे PYQs, जिससे कि आपको आइडिया लग जाएगा कि इस चैप्टर से किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। biotechnology एक छोटी सी यूनिट है जिसके अंदर आपके दो चैप्टर आते हैं, biotechnology principle and process and biotechnology and its application. इस छोटे से यूनिट से क्वेश्चंस अच्छे आते हैं बेटा और ये कॉन्सेप्चुअल यूनिट है, डायग्राम भी आपको आना चाहिए और इजी है, कॉन्सेप्चुअल है। ऑलराइट, तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। और आज हम क्या करेंगे, एनसीईआरटी एक्सरसाइज सोल्यूशन और साथ साथ हम करेंगे PYQs। Alright, तो चलिए सबसे पहला जो क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर ये रहा। तो first question is, can you list 10 recombinant proteins which are used in medical practice? Find out where they are used as the therapeutics. Use the internet. तो मतलब 10 रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन के बारे में हमने बताना है, तो आपने ये नाम याद कर लेने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कौन कौन से रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन है, जैसे कि इंटरफेरॉन अल्फा, ठीक है, it is इसकी अगर मैं बात करूं तो it is used in the treatment of chronic hepatitis C. Next is insulin. Insulin किसके लिए यूज होता है बेटा? In treatment of diabetes mellitus. ये तो हमने biotech, ये इंसुलिन तो बेटा genetically engineered insulin, biotechnology and its application chapter के अंदर हम डिटेल के अंदर पढ़ेंगे किस तरीके से बनाया जाता है, किस कंपनी ने बनाया था, कब बनाया था, पूरी की पूरी कहानी हम देखेंगे बट नेक्स्ट चैप्टर के अंदर, ठीक है। Next is bovine. Bovine एक ग्रोथ हार्मोन की तरह यूज होता है। Interferon beta, it is used in the treatment of multiple sclerosis. Antithrombin third, ये यूज करते हैं हम ब्लड क्लोट प्रिवेंशन के लिए, ठीक है। ह्यूमन रिकॉम्बिनेंट ग्रोथ हार्मोन, जैसा कि नाम बता रहा है ग्रोथ हार्मोन, तो it is used in the growth in an individual. And the next is coagulation factor 8। Coagulation factor 8 किसके लिए यूज किया जाता है? In the treatment of haemophilia A. And the next one is the coagulation factor 9, it is used in the treatment of haemophilia B, ठीक है। सिर्फ आपको नाम लेना है, याद रख लेना है, और यहाँ पे तभी लिखा था कि यूज इंटरनेट, ठीक है। तो next is DNase first. DNase first use किया जाता है in the treatment of cystic fibrosis. And the last one is tissue plasminogen activator. जो टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर है, it is used in the treatment of acute myocardial infarction, ठीक है। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन था जिसके अंदर आपने 10 रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन बनानी थी और आपके सामने ये टेबल है। मैं थोड़ा सा साइड में हट जाती हूँ सो that आप इस वीडियो को पॉज कर सकते हैं और अपने नोट्स के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। वैसे भी आपको नोट्स तो मिलेंगे ही, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, make a chart with a diagrammatic representation showing a restriction enzyme, the substrate DNA on which it acts, the site at which it cuts the DNA and the product it produces. तो मतलब आपने डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन दिखानी है। आपने क्या करना है, आपने दिखाना है डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। और इस चैप्टर से जो अच्छा, जो मेन जो क्वेश्चन बनता है डायग्राम बेस्ड, वो दो बनते हैं। एक तो PBR 322 का और second is why the vector DNA and the foreign DNA should be cut with the same restriction endonuclease. जब आप इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करोगे तो आप ऑब्वियसली डायग्राम तो बनाओगे ही, है ना। तो ये क्वेश्चन आपको <clears throat> करना है और डायग्राम आपने तैयार करना है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम सोल्व करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर और प्रोडक्ट भी बना के दिखाना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने जस्ट सपोज लिया वेक्टर डीएनए, क्या लिया भाई मैंने, वेक्टर डीएनए लिया और यहाँ पर मैंने लिया फॉरेन डीएनए, ठीक है। वेक्टर डीएनए और फॉरेन डीएनए, ऑलराइट। अब जो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम को हम मॉलिक्यूलर सीजर भी कहते हैं, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम है, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम, इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, मॉलिक्यूलर सीजर। मॉलिक्यूलर सीजर हम क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये पर्टिकुलर साइट के ऊपर कट लगाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम करेंगे क्या, it will inspect the length of the DNA, it will inspect the length of DNA. ये डीएनए की लेंथ को पहले इंस्पेक्ट करेंगे, ठीक है। यहां पर भी it will inspect the length of DNA, it will inspect the length of DNA, restriction endonuclease enzyme, alright. उसके बाद ये अपने रिकॉग्निशन सीक्वेंस को पहचानेंगे, ठीक है, फिर कट लगाएंगे, रिकॉग्निशन सीक्वेंस को पहचानेंगे। यहां पर भी ये रिकॉग्निशन सीक्वेंस को ये पहचानेंगे, ठीक है, रिकॉग्निशन सीक्वेंस को ये पहचानेंगे और फिर कट लगाएंगे, ऑलराइट। अब यहां पर मैंने एक एग्जाम्पल ले लिया EcoR1, एक EcoR1 example ले लिया, restriction endonuclease enzyme EcoR1, ठीक है। अब EcoR1 की जो रेस्ट्रिक्शन साइट है वो क्या है, EcoR1 की रेस्ट्रिक्शन साइट है GAATTC।
और ये जो रेस्ट्रिक्शन जो साइट है ना बेटा, ये पैलिंड्रोमिक नेचर की होती है। कैसे नेचर की होती है भाई? पैलिंड्रोमिक नेचर की होती है। 5 prime to 3 prime, 3 prime to 5 prime, ठीक है। G A A T T C। और अब पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस का मतलब क्या है? पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस का मतलब है, आप चाहे इसको 5 प्राइम टू 3 प्राइम पढ़ो, 3 प्राइम टू 5 प्राइम पढ़ो, अगर ओरिएंटेशन ऑफ रीडिंग सेम है तो दोनों तरफ से आपको सेम सीक्वेंस देखने को मिलेगी। Is it clear? तो यहां पर अगर मैं कट जी किससे पेयर करता है? सी के साथ, ए पेयर करता है टी के साथ, टी पेयर करेगा ए के साथ और सी पेयर करेगा जी के साथ। और रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम EcoR1 हमेशा जी और ए के बीच में ही कट लगाएगा on the both the strands of the DNA। और किस तरीके से हमें सेगमेंट मिलेंगे? हमें सेगमेंट मिलेंगे इस तरीके से। ये आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इस तरीके से हमें सेगमेंट्स देखने को मिलेंगे। जो कट है, जो रेस्ट्रिक्शन साइट, जो कट लगेगा ना, वो slightly away from the restriction site लगेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो मिड तो ये है रेस्ट्रिक्शन साइट का, इससे थोड़ा सा साइड में ये कट लगने वाला है, ठीक है। और हमें दो सेगमेंट्स मिलेंगे। दो सेगमेंट्स कैसे मिलेंगे भाई? यहाँ पर तो अभी भी ट्रिपल बॉन्ड है, तो ये तो अभी भी डबल स्ट्रैंडेड है ही। अब लेकिन ये अलग हो गया है टूट के। जब जी और ए के बीच में कट लगेगा तो किस तरीके के सेगमेंट आपको दिखाई देंगे? इस तरीके के, प्लस ए ए टी टी और सी के साथ अभी भी क्या है? जी, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं इसको डिफरेंट कलर से रिप्रेजेंट करूं तो G triple bond C T T A A plus A A T T C के साथ अभी भी जी अटैच्ड है। तो जो ये ओवर हैंगिंग स्ट्रैंड्स है ना, इसी को हम स्टिकी एंड्स बोलते हैं। स्टिकी एंड्स कब लगते हैं? जब cut slightly away from the restriction site लगे, ठीक है, सेंटर की तरफ ना लगे। अब देखो इसका रीजन क्या है। रीजन ये है कि जैसे अब मैं इसको ना इस तरीके से यहाँ पर ही रिप्रेजेंट करती हूँ। अब मैं एक रिप्रेजेंट करती हूँ क्योंकि दोनों में सेम ही तरीके से चीजें होंगी। अब मैं इसको लेती हूँ, ठीक है। अब फॉरेन डीएनए और वेक्टर डीएनए को हमने सेम रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम से इसीलिए कट किया ताकि ये अपना कॉम्प्लीमेंट्री इजीली से पहचान सके। अब जो जी है ये किसके साथ पेयर करेगा, और ये हमारे पास ये वाली चीज हम लेते हैं, this one, ठीक है। तो ये हो गया जी ट्रिपल बॉन्ड सी और टी टी ए ए, ठीक है। अब इस टी के ऊपर क्या आएगा? ए ए, और ए के ऊपर क्या आएगा? T T। तो देखो ये वाला स्ट्रैंड इसका कॉम्प्लीमेंट्री है और झट से यहाँ पर ये बन जाएगा, that is A A T T, और सी के साथ तो अभी भी क्या है? ट्रिपल बॉन्ड है। तो जैसे ही ये पास में आएंगे, हाइड्रोजन बॉन्ड जैसे ए और टी किससे जुड़ा होता है? दो हाइड्रोजन बॉन्ड से, झट से बन जाएगी। और जो बीच की जो बॉन्ड है, ठीक है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, Phosphodiester bond. ये फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड झट से कौन बना देगा? DNA ligase. और इसीलिए डीएनए लाइगेज को हम क्या बोलते हैं? Molecular glue. और हमारे पास एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनके तैयार हो गया, एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए हमारे पास बनके तैयार हो गया। क्लियर है? तो यही आपको एक डायग्राम की फॉर्म में दिखाना था और सेम चीज यहां पर भी होगी, ठीक है। तो अगर मैं इसको कंसिडर करूं अब, तो ये देखो, ऐसा मत सोचना कि मैम इसके साथ क्या होगा, इसके साथ भी सेम होगा, G triple bond C T T A A, ठीक है। अब ये चीज इसके ऊपर है, ये कॉम्प्लीमेंट्री है, तो टी के ऊपर क्या आएगा बेटा? ए ए, ए के ऊपर टी टी और सी के ऊपर क्या आएगा? जी। और झट से यहीं पर भी क्या बनेगी? फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, ठीक है। कौन बना देगा? DNA ligase, phosphodiester bond. Clear है? तो इस तरीके से पूरी की पूरी स्टोरी होती है और यही आपके एनसीईआरटी के अंदर किस तरीके से रिप्रेजेंटेड है, इस तरीके से कि steps in the formation of recombinant DNA by the action of the restriction endonuclease enzyme EcoR1। EcoR1 की मदद से ही यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। जो चीज यहाँ पर अच्छे से विजिबल नहीं है इसको मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया था, ठीक है। अब I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। देखो इसको भी हम समझते हैं, ये तो वेक्टर डीएनए है, ये फॉरेन डीएनए है। वेक्टर डीएनए और foreign DNA same restriction endonuclease से कट कराए हैं, that is EcoR1। Reason मैंने आपको बता दिया ताकि वो अपनी कॉम्प्लीमेंट्री को आसानी से पहचान सके और हमारे पास रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनके तैयार हो, ठीक है। तो ये तो वेक्टर डीएनए GAATTC, और इसके भाई जब EcoR1 से आप कट लगा रहे हो तो उसके पास तो उसकी जो रिकॉग्निशन सीक्वेंस क्या है, GAATTC ना, तो वो तो जी और ए के बीच में कट लगाएगा on the both the strands. तो यही यहाँ पर हुआ, जी और ए के बीच में कट लगाया और यहाँ पे डीएनए लाइगेज ने इसको जोड़ दिया और हमारे पास रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनके तैयार, ठीक है। यही चीज मैंने आपको उस तरीके से एक्सप्लेन की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसको हम समझते हैं। That is, from what you have learned, can you tell whether enzymes are bigger or DNA is bigger in molecular size? बहुत आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये कह रहा है, अच्छा आप ये बताओ कि जो डीएनए बड़ा है या फिर एंजाइम्स बड़े हैं, ठीक है। तो डीएनए का साइज तो बहुत बड़ा है और डीएनए का प्रॉपर एक सेगमेंट होता है, ठीक है, जिसको हम जीन बोलते हैं, वो एक्सप्रेस करता है और वही आगे चल के प्रोटीन बनाता है। And most enzymes are protein in nature. तो हम कैसे कह दें भाई, ये तो जो सवाल है वो तो मतलब जैसे इतना बड़ा जो डीएनए है उसका एक पर्टिकुलर सेगमेंट है, वो अपने आप को एक्सप्रेस करेगा जो आगे प्रोटीन बनाएगा, तो ऑब्वियसली डीएनए का साइज ज्यादा होगा, ठीक है। तो देखो, compare to the DNA molecules enzymes are smaller in size. अब जो भी लिखना है किस तरीके से वर्ड्स है, यही मैंने आपको यहाँ पर लिखवा दिए हैं और आपको ये चीज याद करनी है भाई। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो कुछ आएंगे, मेजर पोर्शन सब्जेक्टिव आएगा, तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको पता तो होना चाहिए ना कि लिखना क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैंने क्या बताया, यहाँ पर मैंने बताया कि compare to the DNA molecules enzymes are smaller in size. We can say this as DNA, पूरा का जो डीएनए है, डीएनए के पास क्या है, जेनेटिक मटेरियल है ना, and this genetic material is required for the normal development and the function of the living organism. DNA के पास क्या है, स्टोरेज है। किसकी storage? Genetic material, genetic information है, जिससे कि सारी की सारी बॉडी की डेवलपमेंट और ग्रोथ होनी है, ठीक है। Our DNA molecule consists of all the information which is required for the synthesis of protein and the proper functioning of cell. Where enzymes के बारे में अगर मैं बात करूं तो most of the enzymes are protein in nature that are synthesized from gene. और ये जो जीन क्या है, it is a small fragment of the DNA. DNA का एक छोटा सा फ्रेगमेंट, ठीक है, जो कि कोड करता है प्रोटीन को, that is gene. Alright, अब इसीलिए हम कह सकते हैं, that's why we can say that enzymes are smaller in size as compare to the DNA. ठीक है, आसान सा क्वेश्चन था। हाँ, बस ये इसीलिए लिखवाया है ताकि आपके पास इंफॉर्मेशन हो कि लिखें क्या। Next question, what would be the molar concentration of human DNA in a human cell? Consult your teacher. All right, चलो कंसल्ट कर लिया है आपने मेरे से, चलो। तो the molar concentration of human DNA in human cell can be given as, तो मोलर कंसंट्रेशन हम कैसे निकालते हैं? Total number of chromosome, total number of chromosome into Avogadro number. ठीक है, अब केमिस्ट्री में आपने एवोगेड्रो नंबर का तो वैल्यू पता ही होगी, कितनी होती है, 6.02 into 10⁻²³। और क्रोमोसोम कितने होंगे, 46, और इसको अगर मल्टीप्लाई करोगे तो आपको कितना मिलेगा, 2.7 into 10⁻²³ moles. ठीक है, और therefore 2.77 into 10⁻²³ mole is the molar concentration of each of the diploid cell के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। ठीक है, ऑलराइट, मोस्ट ऑफ जो बॉडी की जो सेल्स होती हैं वो क्या होती है, डिप्लॉइड। कितना क्रोमोसोम रहता है, 2 सेट ऑफ the chromosome. ठीक है, क्लियर है। तो इस तरीके से आप मोलर कंसंट्रेशन निकाल सकते हो। अब मैं बात करती हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की, do eukaryotic cell have restriction endonuclease enzyme? क्या यूकैरियोटिक सेल के पास रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम होता है? Justify your answer. देखो इस क्वेश्चन को हम जस्टिफाई करते हैं तो जो रेस्ट्रिक्शन जो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम है, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस, ये रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम एक नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म प्रोवाइड करता है प्रोकैरियोट्स को। क्या प्रोवाइड करता है भाई? Natural defence mechanism, natural defence mechanism provide करता है इन प्रोकैरियोट्स, ठीक है। नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म प्रोवाइड करता है प्रोकैरियोट्स को। लेकिन अगर मैं बात करूं यूकैरियोट्स के अंदर आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक है जो नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म प्रोवाइड करती है, जो कि क्या प्रोवाइड करता है भाई? Natural defence mechanism in <clears throat> eukaryotes, ठीक है। अब यहां पर ये रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम करते क्या है? देखो जैसे मैंने एक प्रोकैरियोटिक सेल ये बनाई है, ठीक है, इसको हम समझ लेते हैं। ये मैंने क्या बनाई भाई? प्रोकैरियोटिक सेल बनाई, ठीक है, कोई भी बैक्टीरियल सेल है, ठीक है। अब इस प्रोकैरियोटिक सेल को इन्फेक्ट करता है बैक्टीरियोफेज, ठीक है। ये प्रोकैरियोटिक सेल है, इस प्रोकैरियोटिक सेल को इन्फेक्ट करता है बैक्टीरियोफेज, और बैक्टीरियोफेज ने अपना जो जेनेटिक मटेरियल है वो रिलीज कर दिया, और ये हमारे पास इसका बैक्टीरियल डीएनए है, ठीक है। प्रोकैरियोट के पास दो टाइप का, टू टाइप्स ऑफ एंजाइम मिलते हैं, two types of enzymes, two types of enzyme मिलते हैं किसके पास? प्रोकैरियोटिक के पास। और वो टू टाइप्स के एंजाइम कौन से हैं? एक तो होता है बेटा restriction endonuclease enzyme. Just suppose यहां पर मैं EcoR1 की बात कर रही हूं कि इस प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर एक रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम मिलता है, that is EcoR1, और ये EcoR1 एक पर्टिकुलर साइट के ऊपर कट लगाएगा, और इस पर्टिकुलर साइट के ऊपर कट लगाए और लगाएगा तो इसको हम क्या बोलते हैं? Restriction site. इसको हम क्या बोलते हैं? Restriction site. और किसके ऊपर कट लगाएगा भाई? ये कट लगाएगा GAATTC, और G और A के बीच में कट लगा देगा। और इस प्रोकैरियोटिक सेल के पास जहां पर इस बैक्टीरियोफेज के जेनेटिक मटेरियल के पास जहां पर भी GAATTC sequence है, GAATTC sequence, GAATTC sequence, GAATTC sequence जहां पर भी है, तो जो कट लगेगा वो G और A के बीच में कट लगेगा, G और A के बीच में कट लगेगा। तो इसका मतलब जो बैक्टीरियोफेज का जेनेटिक मटेरियल है वो इस तरीके से टुकड़ों में टूट गया, तो इसका मतलब प्रोकैरियोटिक सेल ने अपने आप को बैक्टीरियोफेज से बचा लिया। लेकिन आप ये बताओ ना, क्या GAATTC sequence यहां पर नहीं होती? GAATTC sequence यहां पर नहीं हो सकती? हो सकती है। अगर इसके ऊपर जहां पर भी GAATTC sequence मिल गई तो ये G और A के बीच में कट लगाएगा, तो इसके अपने खुद के ही जेनेटिक मटेरियल को अगर टुकड़ों के अंदर तोड़ देगा तो इसका मतलब प्रोकैरियोटिक सेल ने तो अपने को ही खत्म कर लिया, इसका मतलब ये तो सुसाइड हो गया, है ना। तो अब क्या होगा, इसके पास एक और एंजाइम प्रेजेंट होता है, that is methylase.
और ये जो मिथाइलेज क्या करेगा, मिथाइल ग्रुप ऐड करके अपने जो डीएनए है उसको बचा लेगा, ठीक है। तो यहां पर इसने ऐड कर दिया मिथाइल ग्रुप, ठीक है, और यहां पर इसने ऐड कर दिया मिथाइल ग्रुप, यहां पर ऐड कर दिया मिथाइल ग्रुप, मतलब इसका रूप बदल दिया। तो प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर ये नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म प्रोवाइड करता है क्या, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम, और रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम प्रोकैरियोट्स के अंदर ही मिलते हैं, ठीक है, मोस्ट मतलब मेजरली प्रोकैरियोट्स के अंदर ही मिलते हैं। और यूकैरियोट के अंदर भी नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म होता है, लेकिन वो प्रोवाइड करती है आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक, जो कि आप next chapter biotechnology and its application के अंदर हम पढ़ने वाले हैं, वहां से भी क्वेश्चन डेफिनेटली आता है, ठीक है। तो अपने डीएनए को कैसे बचाया इसने, by adding methyl group, methylase enzyme ने, और जो बैक्टीरियोफेज से कैसे बचाया, मतलब EcoR1 ने, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम ने, ठीक है। तो अब ये पूरा का पूरा मैकेनिज्म आपने समझ लिया, लेकिन अब इसके हम आंसर की तरफ लिखते हैं। एटलीस्ट आपको ये पता होना चाहिए ना कि लिखना क्या है, है ना। तो restriction endonuclease are naturally occurring defence mechanism in all the bacteria cell, ठीक है। Restriction endonuclease enzyme recognise specific sequence that is mostly जो 4 to 6 base pair को रिकॉग्नाइज करता है इन the DNA, और एक प्रॉपर साइट के ऊपर कट लगाएगा जिसकी वजह से उसको फ्रेगमेंट्स के अंदर तोड़ देगा, ठीक है। Alright, as this restriction site may be present in the bacterial DNA, खुद के डीएनए के ऊपर भी ये साइट प्रेजेंट हो सकती है, तो डीएनए जो मिथाइलेज जो एंजाइम है ये इसका रोल आएगा, ये मिथाइलेशन कैरी करेगा, यानी कि ये मिथाइल ग्रुप ऐड कर देगा और अपने बैक्टीरियल डीएनए का क्या कर देगा, रूप बदल देगा, जिसकी वजह से रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस अब उस सीक्वेंस को पहचाने नहीं पाएगा। यूकैरियोटिक डीएनए ऑलरेडी हाईली मिथाइलेटेड होता है, ठीक है, यूकैरियोटिक डीएनए ऑलरेडी मिथाइलेटेड होता है, इसीलिए these enzymes are not found in the eukaryotes. Clear? जो चीज आपको लिखनी है वो यहां पर बताई गई है कि भैया ये तो मिथाइलेज रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम तो उसने तो मार दिया उसको, ठीक है, बैक्टीरियोफेज के जेनेटिक मटेरियल को, लेकिन मिथाइलेज ने अपने आप को प्रोटेक्ट किया। लेकिन जो यूकैरियोटिक सेल का जो डीएनए है वो ऑलरेडी मिथाइलेटेड होता है, ठीक है, इसलिए these enzymes do not found in the eukaryotic cell. Next is beside the better aeration mixture mixing properties, other advantages do stir type of bioreactor over shake flask. देखो जो शेक फ्लास्क है उसके अलावा, मतलब शेक फ्लास्क है बेटा, अगर मैं स्टर टैंक और शेक फ्लास्क की बात करूं तो स्टर टैंक बायोरिएक्टर के पास कुछ एडवांटेजेस है। एक एरिएशन और मिक्सिंग प्रॉपर्टीज को तो यहाँ पर मेंशन कर दिया है, अब ये चीज हम मेंशन नहीं कर सकते एडवांटेज के अंदर, याद रखना ये चीज ऑलरेडी क्वेश्चन के अंदर मेंशन्ड है। इसके अलावा आपको बताना है कि क्या क्या एडवांटेज हो सकती है।
तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि बायोरिएक्टर्स होते क्या हैं, पहले एक बार आपको मैं बेस बता दूं। बायोरिएक्टर्स या फिर आप बोलो फर्मेंटर्स, ठीक है, ये लार्ज वेसल्स होती हैं, ठीक है। ये क्या होती है बेटा, ये लार्ज वेसल्स होती हैं, ऑलराइट, बड़ी बड़ी वेसल्स होती हैं that convert raw material, जो रॉ मटेरियल है उसको कन्वर्ट करती है biologically, raw material biologically into useful product. और यूजफुल प्रोडक्ट कौन कौन सा हो जाएगा? यूजफुल प्रोडक्ट जैसे कि एंटीबायोटिक्स, वैक्सीन हम जो बनाते हैं वो एंटीबायोटिक्स, वैक्सीन एंड एटसेट्रा, ठीक है। और एक चीज यहां पर आपको ध्यान देने की है कि जो बायोरिएक्टर्स है उसके अंदर 100 से लेके 1000 लीटर ऑफ the culture हम कल्चर कर सकते हैं, ठीक है। अब बायोरिएक्टर्स बड़ी बड़ी लार्ज वेसल है जिसके अंदर हम अपना जो प्रोडक्ट है वो लार्ज क्वांटिटी के अंदर हम प्रोड्यूस करते हैं। और ये बायोरिएक्टर्स के अंदर जितनी भी जो चीजें होती है ना वो कंट्रोल्ड कंडीशंस में होती हैं, कोई भी कॉन्टामिनेशन नहीं होती, क्योंकि भाई biotechnology की एडवांटेज क्या है, हमें सिर्फ डिजायर्ड प्रोडक्ट मिलता है, इसके अलावा हमें कोई भी अनडिजायर्ड प्रोडक्ट नहीं मिलता, कोई भी अनडिजायर्ड प्रोडक्ट हमें नहीं देखने को मिलता। तो that is bioreactor. Just suppose अगर मैं बायोरिएक्टर्स की यहाँ पे एक सिंपल दो टाइप के बायोरिएक्टर्स होते हैं, एक तो simple stir type of bioreactor और दूसरा sparger stir type of bioreactor. तो आपके एनसीईआरटी में इस तरीके का डायग्राम बना है कि यहाँ पर तो मोटर है, ठीक है, और इस तरीके से यहाँ पर फोम ब्रेकर भी लगाया हुआ है, इम्पेलर भी लगाया हुआ है ताकि प्रॉपर मिक्सिंग हो। यहाँ पर हम स्टराइल एयर दे रहे हैं, ठीक है, स्टराइल एयर, कोई भी कॉन्टामिनेशन यहाँ पर नहीं होगी, ठीक है। और यहाँ पर प्रॉपर इनफ न्यूट्रिएंट मीडियम है, that is foam breaker, impeller. Foam breaker क्यों? जब ये मोटर इस तरीके से घूमेगी तो झाग बनेंगे, अगर झाग बन गए तो प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगी हर एक सेल के पास, इसलिए इस पूरे के पूरे सिस्टम को, बायोरिएक्टर को कभी भी हम फुल नहीं भरते, 3/4 तक भरते हैं। यहाँ पर न्यूट्रिएंट मीडियम होगा, ये प्रॉपर न्यूट्रिएंट मीडियम होगा, और सारी की सारी जो कंडीशंस है ना वो कंट्रोल कंडीशंस में होंगी, जैसे कि यहाँ पर पीएच कंट्रोलर, ठीक है, पीएच कंट्रोलर हो गया, टेम्परेचर कंट्रोलर, सारी की सारी चीज यहाँ पर होंगी, ठीक है। तो क्या क्या एडवांटेजेस है मिक्सिंग और एरिएशन को छोड़ के? For the testing and sampling process small amount of culture can be drain out from the reactor. अगर हमें टेस्टिंग करनी है सैंपल की तो थोड़ा सा कल्चर हम ऑलरेडी बाहर निकाल सकते हैं। Presence of controlled system regulate by proper pH और टेम्परेचर, सारी की सारी चीजें होती हैं। और फोम ब्रेकर होता है ताकि फोम जो बने, जो झाग जो बने उसको हम क्या करें, ब्रेक कर सके। और झाग नहीं बनेंगे तो इसका मतलब क्या है, आप जो प्रॉपर मतलब रोटेशन होगा, प्रॉपर मिक्सिंग होगी, प्रॉपर एरेशन होगा सेल के पास।
और हर एक जो सेल है वो ग्रो करेगी अपने मैक्सिमम पोटेंशियल से और हमें डिजायर्ड प्रोडक्ट मिलेगा लार्ज अमाउंट के अंदर। ऑलराइट, तो ये क्वेश्चन है आपका। Next question, collect for 5 example of palindromic sequence by consulting your teacher. Better try to create palindromic sequence by the following base pair. ठीक है, अब देखो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस का मतलब अगर मैं आपको बताऊं, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस, पहले पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस के बारे में बताती हूं मैं। हर एक जो रेस्ट्रिक्शन जो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम है, आप अपने मन से कुछ भी पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस बना सकते हैं, ठीक है। ऑलराइट, जरूरी नहीं है कि जो यहाँ पर मैं बताऊंगी आपको वही याद रखना है, आपको तो ये पता होना चाहिए कि पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस का मतलब क्या है। पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस क्या है? It is the nucleotide sequence, it is the specific nucleotide sequence which is same on both the strands of the DNA, which is same on both the strands of DNA if orientation of reading is same. अगर orientation of reading अगर same है, orientation of reading is same, ठीक है, अगर orientation of reading अगर same है तो हमें same nucleotide sequence मिलेगी। जैसे जस्ट सपोज GAATTC है, ठीक है, ये 5 प्राइम टू 3 प्राइम है और ये 3 प्राइम टू 5 प्राइम है, तो G किससे पेयर करेगा? C के साथ, A किससे पेयर करेगा? T के साथ, T किससे पेयर करेगा? A के साथ, और C किससे पेयर करेगा? G के साथ। और C और G हमेशा ट्रिपल बॉन्ड से अटैच होते हैं और A और T हमेशा डबल बॉन्ड से अटैच होते हैं, डबल हाइड्रोजन बॉन्ड से। अब यहाँ पर जो कट लगेगा, E को R1 हमेशा G और A के बीच में कट लगाएगा। हम बात करते हैं पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। अब इसको आप 5 प्राइम टू 3 प्राइम पढ़ो, orientation of reading should be same. अगर 5 प्राइम टू 3 प्राइम इस स्टैंड पे पढ़ रहे हो तो इस स्टैंड पे भी आपको 5 प्राइम टू 3 प्राइम पढ़ना है, तो आपको सेम न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस मिलेगी on the both the strand. तो 5 प्राइम टू 3 प्राइम पढ़ोगे तो GAATTC GAATTC। अब इसको आप 3 प्राइम टू 5 प्राइम पढ़ोगे on the both the strand, तब भी आपको सेम न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस देखने को मिलेगी। कैसे? 3 प्राइम टू 5 प्राइम, जैसे CTTAAG CTTAAG, तो same nucleotide sequence on the both the strand if the orientation of reading should be same, that is palindromic sequence. और एक और इसका अगर मैं एग्जांपल दूं तो that just suppose CCC GGG, ठीक है, अब C pair करता है G के साथ और G pair करता है C के साथ, और ये 5 प्राइम टू 3 प्राइम और ये 3 प्राइम टू 5 प्राइम। अब C C C G G G C C C G G G, आप किसी तरीके से पढ़ो सीक्वेंस आपको सेम देखने को मिलेगी। अगर जैसे वो मलयालम होता है ना, अगर आप लेफ्ट टू राइट पढ़ो और चाहे राइट टू लेफ्ट पढ़ो, आपको सेम देखने को मिलता है। That exact is palindromic sequence, ठीक है।
तो ये था आपका पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। अब आप कुछ भी यहाँ पे याद कर सकते हो, जैसे GATTC तो मैंने आपको बता दिया। अब इसको देखो GGATCC, GGATCC, ठीक है, एक पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस ये हो गई। अब AGGCCT, AGGCCT, alright. तो अब पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस को रट्टा नहीं मारना, आप कुछ भी बना सकते हो। जो यहाँ पर लिख रहे हो वो इसको यहाँ पे लिखना शुरू कर दो, जो यहाँ पे लिख रहे हो यहाँ पे लिखना शुरू कर दो, यहाँ पे लिख रहे हो यहाँ पे लिखना शुरू कर दो, यहाँ पे लिख रहे हो यहाँ पे लिखना शुरू कर दो। ऑपोजिट अपने आप हो जाएगा बेस पेयर से मैच करके, ठीक है। तो ये पांच आपको पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस बता दी हैं। पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस का मतलब आपको पता होना चाहिए कि पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होती क्या है। Next is, can you recall meiosis and indicate what stages the recombinant DNA is formed? अच्छा, मियोसिस के बारे में आपको पता है। मियोसिस का मतलब है जहां पर रिडक्शनल डिवीजन होता है, ठीक है, जहां पर रिडक्शनल डिवीजन होता है, ठीक है। तो जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए क्या हमारे अंदर बनता है किसी स्टेज के ऊपर? तो अगर मैं आपको आपसे मैं बात करूं, जैसे सपोज <clears throat> ये मैंने यहां पर बना दिया, जो पाइक्टिन जो स्टेज है बेटा, पाइक्टिन स्टेज के ऊपर क्या होता है, ठीक है, जैसे सपोज ये पेरेंटल और ये मैटरनल, ठीक है। तो कब होता है भाई? पाइक्टिन स्टेज के अंदर एक्सचेंज होता है, ठीक है। इस तरीके से पाइक्टिन स्टेज के ऊपर इस तरीके से जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, क्रॉसिंग ओवर, ठीक है। और यही तो सोर्स है किसका, वेरिएशन का, जीन रिकॉम्बिनेशन, ठीक है। भूल गए, ये आपने कहां पर भी पढ़ा था, याद है थोड़ा सा? आपने कहां पर पढ़ा था भाई? आपने पढ़ा था ये, ऑलराइट। तो इस तरीके से आपको देखने को मिलता है कि involving a reduction in the quantity of the genetic material, इसको हम क्या बोलते हैं, मियोसिस, ऑलराइट। और ये चीज आपको याद रखना है कि prophase first of the pachytene stage के अंदर क्रॉसिंग ओवर होता है, जिसके अंदर the exchange of segment between the non sister chromatid of the two homologous chromosome occur and that lead to the formation of the recombinant DNA, ठीक है। और ये कब बनता है, कौन सी स्टेज के ऊपर बनता है, प्रोफेज फर्स्ट। ये तो आपने सेल डिवीजन के टाइम पर भी आपको याद होगा, 11th के अंदर आपने पढ़ा होगा पूरा का पूरा मियोसिस, माइटोसिस और मियोसिस डिटेल के अंदर। तो यहाँ पर क्या है कि प्रोफेज फर्स्ट ऑफ पाइक्टिन जो स्टेज है उसके अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, exchange between the genetic material, between exchange किसके बीच में, exchange of the segment between the non sister chromatid of the two homologous chromosome, और इसी को हम बोलते हैं क्रॉसिंग ओवर। इसी को हम क्या बोलते हैं भाई, क्रॉसिंग ओवर। तो I hope ये चीज आपको याद हो गई यहाँ पर।
ठीक है, क्रॉसिंग ओवर। ऑलराइट, आसान सा क्वेश्चन था। Next is can you think and answer how a reporter enzyme can be used to monitor the transformation of the host cell by a foreign. चलो एक बार क्वेश्चन देखते हैं। Can you think and answer how a reporter enzyme can be used to monitor the transformation of host cell by the foreign DNA in addition to the selectable marker. जो सिलेक्टेबल मार्कर क्या होते हैं भाई? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन, ठीक है। तो selectable marker antibiotic resistant gene होते हैं। आपने एग्जाम्पल भी पढ़ा होगा किसके अंदर, आपने ये एग्जाम्पल पढ़ा होगा PBR 322, ठीक है। जो PBR 322 था वो क्या था? प्लाज्मिड, जो जिसने किसने बनाया था? बोलिवर एंड रोड्रिग्यूस ने ही बनाया था, ठीक है। तो PBR 322 के अंदर क्या हुआ कि PBR 322 के अंदर दो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन थे, एक तो एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन था, दूसरा टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन, ठीक है। अब अगर हम अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट इस साइट के ऊपर ऐड करते हैं, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन के पास जो रिकॉग्निशन सीक्वेंस थी वो किसके लिए थी? वो थी BMH1 के लिए और दूसरी थी SAL1 के लिए, ठीक है। अगर हम जब सपोज किसी भी साइट के ऊपर अपना हम जो जीन ऑफ इंटरेस्ट इंसर्ट करते हैं तो जो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन क्या हो जाता है? इंसर्शनली इनएक्टिवेटेड। क्या हो जाता है भाई? इंसर्शनली इनएक्टिवेटेड हो जाता था। ऑलराइट, अब हमारे पास तीन केस मैंने आपको बताए थे, एक तो नॉन ट्रांसफॉर्मेंट सेल, दूसरा non recombinant transformant and recombinant transformant. Alright, जो नॉन ट्रांसफॉर्मेंट सेल है इसके पास तो प्लाज्मिड आया ही नहीं है, ना तो इसके पास एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन है, ना इसके पास टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन है, तो ये किसी भी मीडियम के अंदर ग्रो नहीं करेगा, ना तो एम्पीसिलिन कंटेनिंग मीडियम के अंदर ग्रो करेगा, ना ही ये टेट्रासाइक्लिन कंटेनिंग मीडियम के अंदर ग्रो करेगा। और अगर मैं बात करूं non recombinant transformant, non recombinant transformant के पास सिर्फ अभी प्लाज्मिड आया है, इसके पास प्लाज्मिड है, प्लाज्मिड आया तो इसके पास एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन और टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन होंगे, दोनों सेफ होंगे। इसका मतलब एम्पीसिलिन कंटेनिंग मीडियम के अंदर ग्रो करेगा, क्यों? क्योंकि इसके पास एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन है। और ये टेट्रासाइक्लिन कंटेनिंग मीडियम के अंदर भी ग्रो करेगा, क्यों? क्योंकि इसके पास टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन है, ठीक है। अब मैं बात करती हूँ हमारे पास जो थर्ड केस है, जो थर्ड केस है वो क्या था बेटा? जो थर्ड केस है वो था आपका रिकॉम्बिनेंट ट्रांसफॉर्मेंट। रिकॉम्बिनेंट ट्रांसफॉर्मेंट अगर हम इस साइट के ऊपर ऐड करते हैं तो ये जो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन है इंसर्शनली इनएक्टिवेट हो गया, मतलब हमने अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट इंसर्ट किया जिसकी वजह से टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन की एक्टिविटी खत्म हो गई। अगर हम इसको फिर एम्पीसिलिन कंटेनिंग मीडियम के अंदर ग्रो कर रहे हैं तो ये सेल ग्रो होगी, क्यों? क्योंकि इसके पास एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन सेफ है। लेकिन टेट्रासाइक्लिन कंटेनिंग मीडियम के अंदर ये ग्रो नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि इसके पास tetracycline resistant gene insertionally inactivate हो गया है। तो यहां पर अगर एक सेल जो रिकॉम्बिनेंट है वो दोनों मीडियम के अंदर ग्रो करेंगे, लेकिन जो नॉन रिकॉम्बिनेंट रिकॉम्बिनेंट दोनों मीडियम के अंदर ग्रो करेंगे, लेकिन जो रिकॉम्बिनेंट है वो सिर्फ एम्पीसिलिन कंटेनिंग मीडियम के अंदर ग्रो कर रहा है, टेट्रासाइक्लिन कंटेनिंग मीडियम के अंदर वो ग्रो नहीं कर रहा है। लेकिन साइमल्टेनियसली कल्चरिंग कर रहे हैं हम ऑन टू प्लेट्स, जो कि एक डिफिकल्ट प्रोसेस है, एक कम्बरसम प्रोसेस है, इसको हम आसान करते हैं, ठीक है। अब हमने एक और मदद ली, that is lac Z gene. अब रिपोर्टर जीन क्या होते हैं, ये रिपोर्ट करते हैं कि एक पर्टिकुलर जो इस पर्टिकुलर सेल के पास, इस पर्टिकुलर जो सेल के पास ये चीज आई है या नहीं, जीन ऑफ इंटरेस्ट आया है या नहीं आया, these are the reporter gene. अब अगर मैं यहां पर लेक जेड जीन वाला एग्जाम्पल दूं, जो लेक जेड जो जीन है इसके अंदर अगर मैं बात करूं तो यहां पर क्या होगा भाई, यहां पर जो लेक जेड जीन है ये कोड करता था बीटा गैलेक्टोसाइडेज को, गैलेक्टोसाइडेज को कोड करता था। तो इसकी एक्टिविटी हुई है या नहीं तो हमें पता चल जाएगा कि सेल रिकॉम्बिनेंट है या नहीं, ठीक है। और ये एक आसान प्रोसेस है। अगर कोई इंसर्शन नहीं हुआ है तो बीटा जो लैक्जेड जीन है वो सेफ है, जो बीटा गैलेक्टोसाइडेज को कोड करेगा, और ये जो लैक्टोज है उसको किसके अंदर कन्वर्ट कर देगा भाई, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज के अंदर कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। और जो गैलेक्टोसाइडेज है ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज के अंदर कन्वर्ट कर देगा लैक्टोज को, और जो ग्लूकोज है अब आयोडीन के साथ मिलके ब्लू कलर देगा, ब्लू कलर मिलेगा। अगर हमें ब्लू कलर मिल रहा है तो इसका मतलब जो सेल है वो क्या है, रिकॉम्बिनेंट है। रिकॉम्बिनेंट क्यों है? क्योंकि हमारा जो लैक जेड जीन है वो सेफ है, सेफ है तो उसने बीटा गैलेक्टोसाइडेज को कोड किया और बीटा गैलेक्टोसाइडेज ने लैक्टोज को ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज के अंदर कन्वर्ट किया, ठीक है। एक तो ये स्टोरी हो गई। अब जस्ट सपोज जो लैक जेड जीन की जो इनएक्टिविटी और इनएक्टिविटी को हम देखते हैं, अब अगर लैक जेड जीन इनएक्टिवेट हो गया, लैक जेड जीन अगर इनएक्टिवेट हो गया, क्यों हो गया? क्योंकि इसने रिसीव कर लिया हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट। अब ये इनएक्टिवेट हो गया तो इसका मतलब अब ये बीटा गैलेक्टोसाइडेज नहीं बना पाएगा। अगर बीटा गैलेक्टोसाइडेज ये नहीं बना पाया तो इसका मतलब जो लैक्टोज है वो ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज के अंदर भी नहीं टूटा, ठीक है। जो ग्लूकोज है वो गैलेक्टोज, जो लैक्टोज है ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज के अंदर भी नहीं टूटा, ठीक है। और ग्लूकोज फिर आयोडीन के साथ रिएक्ट करके ब्लू कलर कॉलोनीज नहीं देगा। इसका मतलब हमें व्हाइट कलर अगर कॉलोनीज मिली हैं तो इसका मतलब जीन इनएक्टिवेट हो चुका है। और जीन इनएक्टिवेट कब होगा? जब हमने अपना उधर जीन ऑफ इंटरेस्ट चिपका दिया। तो जो व्हाइट किसको रिप्रेजेंट करता है? रिकॉम्बिनेंट को।
रिकॉम्बिनेंट डीएनए को ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए इंसर्ट हो चुका है। रिकॉम्बिनेंट यानी कि आप सेल भी बोल सकते हो, समझ गए। तो इस तरीके से हम लेक्जेड जीन की भी हेल्प ले सकते हैं और यही चीज यहाँ पर लिखी गई है जो आप यहाँ से देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्क्राइब the following. Following किस किस को एक्सप्लेन करना है? ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, बायोरिएक्टर्स और डाउनस्ट्रीमिंग प्रोसेसिंग। ठीक है, मैं एक बार आपको समझा देती हूँ। ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन किसकी एक आइडियल कैरेक्टरिस्टिक है भाई? क्लोनिंग वेक्टर की। किसकी क्या है? क्लोनिंग वेक्टर की। और जो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन क्या करती है? ये इनिशिएट करती है replication. Special nucleotide sequence, special nucleotide sequence है भाई ये, स्पेशल न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस जो किसको इनिशिएट करती है? रेप्लिकेशन को। बायोरिएक्टर्स लार्ज फर्मेंटर्स आप बोल सकते हो, लार्ज वेसल्स जो कि रॉ मटेरियल को बायोलॉजिकली कन्वर्ट करते हैं। जो रॉ मटेरियल है उसको ये बायोलॉजिकली कन्वर्ट करते हैं किसके अंदर? यूजफुल प्रोडक्ट के अंदर। बायोरिएक्टर्स जिसके अंदर दो टाइप आती हैं, simple stir type of reactor जो कि सबसे ज्यादा कॉमन है, simple stirred type of bioreactor, ठीक है। और जो दूसरा क्या आ जाएगा भाई? दूसरा आ जाएगा sparger stir type of bioreactor. Sparger stir type of bioreactor, यहां पर जो एयर है वो स्पार्जर की फॉर्म में दी जाती है। डाउनस्ट्रीमिंग प्रोसेसिंग बेटा लार्ज स्टेप है, लास्ट स्टेप है प्रोसेस ऑफ biotechnology, और ये कब होता है? आफ्टर बायोसिंथेटिक फेज, ठीक है, after biosynthetic phase downstreaming process किया जाता है। That include separation, purification of the product, क्योंकि हमें जो प्रोडक्ट है, ठीक है, हमें तो सिर्फ प्रोडक्ट से मतलब है, हमें न्यूट्रिएंट मीडियम और बाकी चीजों से मतलब नहीं है। तो सेपरेशन और प्यूरिफिकेशन इसके अंदर इंक्लूड होता है और यही चीज यहां पर बताई है। Origin of replication specific site है जहां से रेप्लिकेशन होता है, और यही कंट्रोल करेगा कॉपी नंबर को, ठीक है, यही कंट्रोल करेगा कॉपी नंबर को भी, ध्यान रखना। नेक्स्ट is bioreactor के बारे में बता दिया है बेटा। अब ये जो चीज है आपको ये याद रखनी पड़ेगी, ठीक है। Simple stirred of type of reactor, sparger stirred of type of bioreactor, जिसके अंदर सारी की सारी जो कंडीशन है वो कंट्रोल्ड कंडीशंस होती है। प्रॉपर पीएच प्रोवाइड की जाती है, टेम्परेचर प्रोवाइड किया जाता है, स्टेराइल एयर प्रोवाइड की जाती है, न्यूट्रिएंट मीडियम प्रोवाइड किया जाता है, ताकि कोई भी कॉन्टेमिनेशन ना हो और जो सेल बहुत अच्छे से ग्रो करेगी। क्यों? क्योंकि उस सेल के पास हमारा डिजायर्ड जीन है जो एक्सप्रेस करके हमें प्रोटीन देगा। Next one is downstreaming processing. Downstreaming processing क्या है? Separation and purification of the foreign gene product. जब एक बार बायोसिंथेटिक फेज हो जाता है, फिर उसके बाद अगर हमने कोई वैक्सीन बनाई है तो उसका प्रॉपर मार्केटिंग ट्रायल होता है, ठीक है। उसके बाद उसको मतलब उसकी पैकेजिंग होगी, मार्केटिंग ट्रायल होगा, फिर पैकेजिंग होगी और फिर उसको मतलब मार्केट के अंदर भेजा जाएगा।
Explain PCR restriction enzymes and DNA and chitinase. PCR polymerase chain reaction, PCR polymerase chain reaction, इसके अंदर हम एम्प्लीफिकेशन कराते हैं। PCR के अंदर तीन स्टेप्स है, कौन कौन से? डीनेचुरेशन, एनीलिंग और एक्सटेंशन, ठीक है। डीनेचुरेशन के अंदर अब सारी चीज मैं आपको दोबारा बताती हूँ। डीनेचुरेशन के अंदर जो दोनों स्ट्रैंड है हाई टेम्परेचर पे परफॉर्म किया जाएगा, जिसके अंदर दोनों स्ट्रैंड आपस में ब्रेक हो जाएंगे। हाई टेम्परेचर में दोनों के बीच की जो हाइड्रोजन बॉन्ड है वो ब्रेक हो जाएंगी। उसके बाद एनीलिंग के अंदर हम क्या करते हैं भाई, प्राइमर। प्राइमर क्या केमिकली सिंथेसाइज ओलिगोन्यूक्लियोटाइड है that have complementary sequence to the parental DNA, और ये हमेशा ऐड किया जाएगा 3 prime end of the parent strand. The next one is extension. Extension क्या है? यहां पर हम एक स्पेशल टाइप का पॉलीमरेज लेते हैं, that is Taq DNA polymerase, और ये जो टेक डीएनए पॉलीमरेज है ये न्यूक्लियोटाइड को ऐड करेगा। इसकी खास बात क्या है, क्योंकि जो टेम्परेचर है बेटा यहाँ पर डीनेचुरेशन के अंदर 95 डिग्री सेल्सियस, यहाँ पे 55 टू 62 डिग्री सेल्सियस, यहाँ पे 72 डिग्री सेल्सियस। नॉर्मल अगर डीएनए पॉलीमरेज लिया तो वो तो मर जाएगा, इनएक्टिवेट हो जाएगा, डीनेचर हो जाएगा। अब हमें कुछ ऐसा एंजाइम लेना है जो हाई टेम्परेचर पे अपनी एक्टिविटी को मेंटेन कर सके, so that is Taq DNA polymerase. T का मतलब है बेटा थर्मस, ठीक है, और जो ए जो क्यू है बेटा that is aquaticus. ये हॉट वाटर स्प्रिंग के अंदर रहता है बैक्टीरिया, और इसके अंदर पाए जाने वाला एंजाइम भी हाई टेम्परेचर को सस्टेन करता है, और ये न्यूक्लियोटाइड ऐड करेगा 3 prime end of the growing strand, 3 prime end of the growing strand, और हमें क्या मिलेंगी भाई, मल्टीपल कॉपीज मिलेंगी PCR, ठीक है। तो ये इस तरीके से न्यूक्लियोटाइड को क्या करेगा, ऐड करेगा, और हमें मल्टीपल कॉपीज मिलेंगी। जैसे एक स्ट्रैंड का यहाँ पे दिखाया गया है, अगर 30 साइकिल अगर हमने करवाई है तो 1 बिलियन टाइम्स हमें कॉपी मिलेंगी। ये 1 मिनट के अंदर हो जाता है, 2 to 3 minute के अंदर हो जाता है, ये 1.5 मिनट के अंदर हो जाता है, मतलब छोटी सी ये साइकिल है। Next is restriction enzymes and DNA. तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स क्या होते हैं भाई? रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम जो कि पर्टिकुलर साइट के ऊपर कट लगाते हैं। The restriction enzymes are the molecular scissor used to cut the DNA sequence from a particular site, ठीक है। और ये जैसे अगर GAATTC sequence, और ये जो रेस्ट्रिक्शन साइट है पैलिंड्रोमिक नेचर की होती है, चाहे आप इस साइड से इस साइड पढ़ो, इस साइड से इस साइड पढ़ो, सेम रहेगा। और ये हमेशा जी और ए के बीच में क्या लगाएगा, कट लगाएगा, ठीक है। स्पेसिफिक सीक्वेंस ये यहाँ पर होती है। ऑलराइट, और इसके दो टाइप हैं भाई, क्या कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो एंजाइम है इसके दो टाइप है। कौन कौन से एंजाइम टाइप है? एक तो एंडोन्यूक्लियस है और दूसरा एक्सोन्यूक्लियस है। एंडोन्यूक्लियस क्या होता है, जो कि न्यूक्लियोटाइड को रिमूव करे with in the DNA molecule.
Exonuclease that remove the nucleotide from the end of the DNA molecule, that is exonuclease and endonuclease. ये एक्सोन्यूक्लियस के बारे में है और एंडोन्यूक्लियस के बारे में है। और जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर कौन सा यूज किया जाता है? जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर यूज किया जाता है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम, जो कि एक पर्टिकुलर साइट के ऊपर कट लगाएगा। काइटिनेज एंजाइम क्या होता है? जब हम आइसोलेशन ऑफ the DNA करते हैं तो हमें अपना जो डीएनए है उसको हम आइसोलेट करते हैं, तो वहां पर हम एंजाइम यूज करते हैं, जैसे कि लाइजोजाइम हमने यूज किया, हमने काइटिनेज हमने यूज किया, सेलुलेज हमने यूज किया। तो लाइजोजाइम हम क्यों यूज करते हैं, मैं एक बार यहाँ पे आपको रिवाइज करा दूं। लाइजोजाइम यूज करते हैं बैक्टीरियल सेल के लिए, सेल वॉल को ब्रेक करने के लिए, ठीक है। सेलुलेज हम क्यों यूज करते हैं? प्लांट सेल वॉल को ब्रेक करने के लिए, प्लांट सेल वॉल को ब्रेक करने के लिए। और काइटिनेज हम क्यों यूज करते हैं? फंगल सेल के लिए, ठीक है, फंगल सेल। उसके बाद भी हमने चिल्ड इथेनॉल डाला था, अगर आपको याद हो, that precipitate DNA in the form of fine thread, जिसको हमने स्पूलिंग बोला था, ठीक है। तो ये जो चीज लिखी है मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है, आपको ये याद करनी पड़ेगी। नेक्स्ट वन is, आपको बताना है प्लाज्मिड डीएनए और क्रोमोसोमल डीएनए, आरएनए और डीएनए, एक्सोन्यूक्लियस और एंडोन्यूक्लियस के बीच में क्या डिफरेंस है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। What is the plasmid DNA? भाई extra chromosomal double stranded circular DNA है जो कि इंडिपेंडेंटली खुद सेल्फ रेप्लिकेट करता है, that is plasmid DNA. Chromosomal DNA क्या होता है? It forms the complete DNA of an entity found inside the chromosome. Complete जो डीएनए है that is known as the chromosomal DNA उस सेल का। डीएनए और आरएनए के बीच में क्या है? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। ये सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, डबल स्ट्रैंडेड होता है। ऑलराइट, जो आरएनए है इसके अंदर क्या प्रेजेंट होगा? यूरासिल प्रेजेंट होगा, यहां पर थाइमिन प्रेजेंट होगा। आरएनए ज्यादा अनस्टेबल होता है, डीएनए स्टेबल होता है। आरएनए पहले आया था, आरएनए वर्ल्ड पहले एग्जिस्ट किया था, उसके बाद डीएनए आया था, ठीक है। तो ये चीज आप याद कर सकते हो। आरएनए के अंदर राइबोज शुगर प्रेजेंट होते हैं, डीएनए के अंदर डीऑक्सीराइबोज शुगर प्रेजेंट होती है, ठीक है। आसान से यहाँ पर है। एक्सोन्यूक्लियस और एंडोन्यूक्लियस के बारे में बता दिया मैंने। एक्सोन्यूक्लियस जो कि साइड से रिमूव करता है न्यूक्लियोटाइड को, लेकिन endonuclease within the DNA molecule, और रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एक पर्टिकुलर साइट के ऊपर कट लगाते हैं, जिसको हमने क्या बोला है? Restriction site. अब कुछ ऐसे क्वेश्चन जो कि 1 मार्क के हैं, कभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछे गए हैं, सो that आपको आइडिया लग जाए। What is the cell that receives the recombinant gene called? उसको हम, जिसके पास रिकॉम्बिनेंट जीन आएगा उस सेल को हम होस्ट सेल बोल देंगे। Write any four use to introduce a desired DNA segment in a bacterial cell. भाई क्या क्या है बैक्टीरियल सेल के अंदर अगर हम अपना डिजायर्ड जीन ट्रांसफर कर रहे हैं, तो इन हीट शॉक ट्रीटमेंट मेथड था, बैलिस्टिक गन मेथड था, जीन गन मेथड था, ठीक है।
बहुत ज्यादा जो भी आपको लिख दो, जो आपको पता है। माइक्रो इंजेक्शन है, डिसआर्म्ड पैथोजन वेक्टर हमने यूज किया था, ठीक है, और बाइवेलेंट कैटायन, इसी को हमने क्या बोला था, हीट शॉक ट्रीटमेंट मेथड बोला था, हीट शॉक ट्रीटमेंट मेथड हमने बोला, और बायोलिस्टिक गन या फिर gene gun method. Beta galactosidase enzyme is better selectable marker, क्यों? क्योंकि भाई हमें साइमल्टेनियसली कल्चरिंग नहीं करनी पड़ती दो प्लेट्स की, एक बार में ही हमें पता चल जाता है। अगर ब्लू कॉलोनीज हैं तो नॉन रिकॉम्बिनेंट सेल है, व्हाइट कॉलोनीज हैं तो रिकॉम्बिनेंट, नॉन रिकॉम्बिनेंट के अंदर ब्लू कलर कॉलोनीज मिलेंगी और रिकॉम्बिनेंट के अंदर हमें व्हाइट कलर कॉलोनीज मिलेंगी, ठीक है। How is an exonuclease functionally different from endonuclease? Give an example of any two endonuclease other than SAL1. भाई कितने भी दे दो, PBR 322 के अंदर आपने पढ़ा था PVU first, PST first, BMH1, SAL1, EcoR1, HindIII, कितने सारे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस है, सिर्फ आपको नाम देना है। एक्सोन्यूक्लियस और एंडोन्यूक्लियस में क्या फर्क है? Exonuclease enzyme which cleave the base pair of the DNA at the terminal end and act as single stranded of the DNA, ठीक है। लेकिन अगर मैं एंडोन्यूक्लियस की बात करूं तो ये endonuclease cleave the DNA at any point except the terminal end, can make the cut on one strand और on the both the strand of the double stranded DNA, ठीक है। कहीं पर भी वो कट लगा सकता है लेकिन एंड से नहीं कट लगाएगा, with in the DNA molecule लगाएगा, ठीक है। Explain the action of restriction endonuclease EcoR1, EcoR1, EcoR1 के बारे में बताना, EcoR1 बता देना भाई, GAATTC sequence है, GCTATTC और CG, G और A के बीच में कट लगाता है, आसान सा है। कितनी बार, अरे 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 GCAA, अरे GCATAT TATA और C और G, G और A के बीच में कट लगाता है, ठीक है। ये रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम के बारे में आंसर था। Explain the significance of palindromic sequence in the formation of recombinant DNA, write the use of the restriction endonuclease in the above process. तो इस पूरी की पूरी प्रोसेस को आपको करना पड़ेगा। सिग्निफिकेंस क्या है पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस को, तभी तो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम इसको पहचानेगा, अपोजिट स्ट्रैंड पे कट लगेगा और वेक्टर डीएनए फॉरेन डीएनए को सेम रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से कट लगाया जाएगा ताकि हमें कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड्स मिले, ठीक है। That is the palindromic sequence क्या होती है, किस तरीके से कट लगाया जाता है, आप यहाँ से इस चीज को कर लेना। और ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि होमवर्क में है और ये आपको होमवर्क करना है। 5 क्वेश्चंस हैं आपके पास, 5 क्वेश्चन आपको होमवर्क में करना है और पूरे के पूरे चैप्टर से यहाँ पर आपको क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, ठीक है। तो आपने होमवर्क करके बताना है और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि होमवर्क किया है या नहीं, ठीक है। तो मिलते हैं biotechnology and its application chapter के अंदर, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you so much, take care, जय हिंद, जय भारत।